ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। आप सबको पता होगा कि जो 3 मई है उस दिन अक्षय तृतीया है और ये अक्षय तृतीया आपकी वैशाख महीने में पड़ रही है। बहुत ही ध्यान से सुनिएगा, पूज्य गुरु जी की कथा से ही सुन के आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। यह उपाय आपकी मनोकामना पूर्ति के लिए आपको करना है कुछ चावल के दानों से। कैसे करना है पूरी बात बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले लाइक करें। आप आज पहली बार सुन रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना, ठीक है। देखो क्या कैसे और कैसे और क्या करना है समझिएगा। आपको चाहिए चावल के दाने। कितने चावल के दाने चाहिए ये समझिएगा। आपको इस तरीके से लेने हैं, या तो आप एक चावल का दाना ले लें, या फिर आप 3 चावल का दाना ले लें, या फिर आप 7 चावल का दाना ले लें, या फिर 9 ले लें, या फिर 11 ले लें, ठीक है। मतलब कहने का आप इसी तरीके से ऑड नंबर में जितने भी चाहें चावल के दाने ले सकते हैं, ठीक है। चावल का दाना ले लिया, लेकिन चावल का दाना लेते समय इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा, जैसा कि आपको नाम से ही पता चल रहा है अक्षय, जिसका क्षय ना किया जा सके, उसी तरीके से आपको अक्षत लेना है। कहने का मतलब वो अक्षत जो क्षत ना हुआ हो, जो टूटा ना हो। बात आ रही समझ में? क्योंकि यह उपाय आपको मनोकामना पूर्ति के लिए करना है, तो बिल्कुल सीधा सीधा खड़ा खड़ा चावल लेना है, ठीक है। आप सुनना कैसे क्या करना है। आपको जाना है महादेव के मंदिर में, या फिर आपके घर में अगर शिवलिंग है तो वहां पर भी इस उपाय को कर सकते हैं। इस उपाय को करने का सबसे परफेक्ट, सबसे अच्छा टाइम होता है प्रदोष काल। भगवान शिव का कोई भी पूजा करने का सबसे अच्छा टाइम प्रदोष काल। प्रदोष काल में मंदिर जाइएगा, फिर अपने घर पर ही जितने भी चावल के दाने आपने ले रखे हैं, 1, 3, 5, 7, 11, 19, जितने भी, आपको यहाँ पर समर्पित करना है। लेकिन समर्पित करते समय एक बात आपको ज़रूर बोलना है, इस वहीं से मनोकामना वाली सिद्ध होती है। समझिए कैसे। जब आप चावल का दाना यहाँ पर भोलेनाथ को चढ़ा रहे हो तो आप उनसे इस बात को ज़रूर कहिएगा, भोलेनाथ आज है अक्षय तृतीया, यानी कि वो दिन जो कभी टूट नहीं सकता, आज के दिन मांगा हुआ कोई भी वरदान कभी खाली नहीं जा सकता, इसीलिए मैं आपको अक्षत चढ़ा रहा हूँ और यह मेरा अक्षत मेरी मनोकामना पूर्ति के लिए है। और आप भी इस जैसे ये अक्षत मैंने खड़ा चढ़ाया है, मेरी मनोकामना भी इसी तरीके से अटल रहे और जल्दी से जल्दी पूरी हो, ठीक है। जितनी बातें मैंने बोली हैं एक बार फिर से सुन लीजिएगा, वीडियो को रिवर्स करके आपको फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। बहुत ही ज़्यादा शुभ दिन है अक्षय तृतीया। ये इतना शुभ दिन है कि आपको बता नहीं सकते। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं इस दिन सोना खरीदते हैं, चांदी खरीदते हैं। खरीदने का यही मकसद होता है लोगों का कि आज का दिन जो है वो कभी जो भी चीज़ आप करोगे कभी उस चीज़ की क्षति नहीं होगी, कभी उस दिन का क्षय नहीं होगा। तो कोशिश करिएगा इस उपाय को करने की, फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। और महादेव से कहिएगा ज़रूर कि महादेव मैं ये जो खड़ा चावल चढ़ा रहा हूँ, जिस तरीके से ये चावल खड़ा है उसी तरीके से मेरी मनोकामना भी जो मैं आपसे कह रहा हूँ या कह रही हूँ वो बिल्कुल अटल रहे और मेरी मनोकामना बहुत ही जल्द पूरी हो। चावल के अलावा आपको और कुछ भी चढ़ाने की ज़रूरत नहीं है। बाकी आप अगर पूजा पाठ करना चाहते हैं, जलाभिषेक करना चाहें या फिर जो भी चढ़ाना चाहें आप चढ़ा सकते हैं, लेकिन चावल का दाना विशेष तौर पर चढ़ाइएगा। और जो बात मैंने आपसे कही है महादेव से ज़रूर कहिएगा। तो कोशिश की है मैंने आपको अच्छा बताने की।
तो वीडियो को लाइक करिएगा, आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं चैनल सब्सक्राइब करना, कुछ पूछना हो नीचे कमेंट में ज़रूर पूछिएगा। मुझसे फ़ोन पे बातें करने के लिए मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करें The Natural Planet 108। ओम नमः शिवाय, जय महाकाल।